परम पूजनीय गुरुदेव बाबा श्री Neeb Karori जी महाराज के चरणों में सादर वंदन करते हुए आप सभी प्रेमी मित्रों को जय श्री राम। बहुत दिनों से चैनल पर किसी भक्त की अनुभूति नहीं गई है और लगातार बहुत सारे भक्तों ने ये पूछा है कि चैनल पर कोई भी वीडियो अनुभूति की नहीं आ रही है। बहुत सारी अनुभूतियां आपकी हमारे पास पेंडिंग है, हम उन्हें धीरे धीरे आगे आपके इस बीच रखेंगे। आज आपको एक स्वप्न की अनुभूति मैं साझा कर रहा हूं। यह स्वप्न अल्पना जी की अनुभूति है और बहुत ही दिव्य अनुभूति है। बुधवार के दिन अल्पना जी घर में सबको हिदायत दे रही थी, बच्चों को, कि जिनको भी नाखून काटना है, अपना नाखून काटने के बाद वो सबको हिदायत दे रही थी कि जिनको भी अपना नाखून काटना है काट लो, कल गुरुवार का दिन होगा और उस दिन नाखून नहीं काटते हैं। साथ में ये भी हिदायत कि जिसका भी नाखून बड़ा हुआ है तो नाखून की गंदगी खाना खाने में साथ, खाने के साथ जाएगी, इसलिए थोड़ा भी नाखून बड़ा है तो काट लो। इस हिदायत के बाद जिन्हें भी नाखून काटना था उन्होंने अपना नाखून काट लिया बुधवार की रात, और उसके बाद सभी रात का भोजन करके सो गए। और सोने के बाद अल्पना जी को स्वप्न आता है और स्वप्न में बाबा श्री Neeb Karori जी महाराज आते हैं और वो अपना हाथ बढ़ा करके कहते हैं, मेरा भी नाखून काट दो, मेरे भी नाखून बढ़े हुए हैं। अल्पना जी बताती हैं कि बाबा ने अपने हाथ बढ़ाए और उनके हाथ का नाखून काटने से पहले हमने पूछा, ये नेल कटर से काटूं या ब्लेड से, क्योंकि मैं अपना नाखून नेल कटर के बजाय ब्लेड से काटना पसंद करता हूँ और बाकी घर के सभी लोग नेल कटर से अपना नाखून काटते हैं। तो बाबा से भी ये पूछती हैं अल्पना जी कि आपको किससे काटना है, और बाबा कहते हैं जिससे मन करे काट दो, तुम ही काट दो। तो उसके बाद अल्पना जी बाबा का नाखून काटती हैं और नाखून काटने के साथ ही वो स्वप्न टूट जाता है। अब ये स्वप्न जब मुझे बताया जाता है तो मैं भाव विभोर हो जाता हूँ। रामचरितमानस में एक पंक्ति आई है, श्री गुरु पद नख मणिगण ज्योति, सुमिरत दिव्य दृष्टि ही होती, दलन मोह तम सो सप्रकाशु, बड़े भाग उर आवई जासु। इसका भावार्थ है कि श्री गुरु महाराज जी के चरण नखों की ज्योति मणियों के प्रकाश के समान है, जिसके स्मरण करते ही हृदय में दिव्य दृष्टि उत्पन्न हो जाती है। वह प्रकाश अज्ञान रूपी अंधकार का नाश करने वाला है। वह जिसके हृदय में आ जाता है उसके बड़े भाग्य है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने गुरु के नाखून की महिमा बताते हुए श्री रामचरितमानस में इस चौपाई को लिखा था, श्री गुरु पद नख मणिगण ज्योति, सुमिरत दिव्य दृष्टि ही होती, दलन मोह तम सो सप्रकाशु, बड़े भाग उर आवई चासु। अब श्री रामचरित मानस में जो बताया गया है उस तुला पर अगर तौलें तो अगर गुरु के नाखून का ध्यान भी हम कर पाते हैं, हमारे ध्यान में भी गुरु का नाखून हमें देखने को मिल जाए, हमारे सुमिरन में वो उतर आए, तो सुमिरत दिव्य दृष्टि ही होती, ये लिखा हुआ है, दिव्य दृष्टि मिल जाती है। बड़े भाग्य से ये किसी को ऐसा दर्शन अपने गुरु के चरण के नखों का हो पाता है। तो ये बड़ा ही दिव्य अनुभूति थी, बड़ी ही दिव्य अनुभूति थी अल्पना जी की, जिसमें बाबा बाकी लोगों को घर में हिदायत दी जा रही है कि अपना नाखून काट लो, और बाबा उसके बाद स्वप्न में आकर के कहते हैं मेरा भी नाखून काट दो। अब इस स्वप्न के बाद दूसरे स्वप्न पर जो इसके बाद की कड़ी है वो मैं आपको अगले दिन उसको और का अच्छे से बताऊंगा, क्लियर करूंगा। एक और इस, इसी से जुड़ा हुआ स्वप्न आप उसको कह सकते हैं। स्वप्न अलग-अलग है लेकिन ये इससे जुड़ता है, कैसे जुड़ता है वो मैं आपको अगली बार में बताऊंगा। फिलहाल अभी मेरा मन बहुत ही आह्लादित है अल्पना जी से ऐसी अनुभूति बाबा की सुन करके, और उम्मीद करते हैं इस अनुभूति से आपको भी बहुत ही आनंद आएगा। बाबा अपनी उपस्थिति का आभास कैसे कैसे देते हैं ये मैं जैसे जैसे अनुभूति करता जा रहा हूँ, मन आह्लादित और आनंदित होता चला जा रहा है। तो ये जो स्वप्न है अल्पना जी का, ये भी अपने आप में एक अद्वितीय स्वप्न है जो हमें ये आभास देता है कि बाबा की उपस्थिति सर्वत्र। अगर आप बाबा को प्यार से बुलाते हैं, अगर आप बाबा के बताए मार्ग पर चल रहे हैं, तो आपके आसपास बाबा की मौजूदगी सर्वत्र है। तभी तो बाबा दूसरों को, जो घर वालों को हिदायत दी जा रही है नाखून काट लेने की, उस हिदायत के बाद स्वप्न में अवतरित होते हैं और कहते हैं मेरा भी नाखून काटना है। और अल्पना जी भाग्यवान है कि उन्हें गुरुदेव बाबा श्री Neeb Karori जी महाराज के नाखून को अपने हाथों में लेकर के काटने की, वो जो सुख है काटने का, वो उनको प्राप्त हुआ स्वप्न में ही सही। ये सुख अपने आप में अनुपम है, अद्वितीय है। इस कड़ी में आगे जो एक और दूसरा स्वप्न है अल्पना जी का, वो मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगा। तब तक के लिए सभी प्रेमी मित्रों को जय श्री राम।